दोस्तों, आपके लिए मैं एक शानदार न्यूज़ लेके आ गया हूँ। आपको बता दूं कि वर्ल्ड कप में हुए गए कंट्रोवर्सी का अब अंत होने वाला है। हमारे उठाए गए मांग को आईसीसी और BCCI ने स्वीकार किया है, जिसके चलते आईसीसी, BCCI और ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेट बोर्ड के अंदर एक मीटिंग होने जाने का फैसला किया गया है। तो क्या फैसला आएगा इस मीटिंग से? क्या वर्ल्ड कप का फाइनल मैच फिर से खिलाया जाएगा या फिर कुछ और ही सोच है उन लोगों के बीच? जानने के लिए वीडियो को पूरा देखिए। और दोस्तों, आप में से अगर कोई रोहित शर्मा के फ़ैन हो तो कमेंट में उसका नाम ज़रूर लीजिएगा और हमारे वीडियो को ज़रूर सब्सक्राइब और चैनल को फॉलो कीजिएगा। दोस्तों, आपको बता दूं कि 19 नवंबर को खेला गया इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया का वर्ल्ड कप फाइनल मैच में रोहित शर्मा को आउट को लेके बहुत बड़ा विवाद खड़ा हुआ था, जिसके बाद से भारतीय cricket board, BCCI, cricket fans और टीम इंडिया के सभी सपोर्टर ने वर्ल्ड कप के फाइनल का रीमैच करवाने का मांग उठाया था, जिसके चलते बीसीसीआई, आईसीसी और ऑस्ट्रेलियन क्रिकेट बोर्ड ने एक बड़ा मीटिंग बुलाया है। उस मीटिंग में वो कैच का छानबीन कर रहे हैं कि वो सही कैच था या गलत कैच था। दोस्तों, वर्ल्ड कप के फाइनल में जब रोहित शर्मा का कैच ट्रेविस हेड ने ले लिया था तो हमारा दिल चूर-चूर हो गया था, जिसके चलते इंडियन क्रिकेट टीम का जो भी कॉम्बिनेशन था, जो भी समीकरण उन्होंने बनाए थे, वो सारे उल्टे-पुल्टे पड़ गए, जिसके लिए हमारे 20 साल के इंतज़ार को और 3 बार वर्ल्ड कप चैंपियन होने का सपने को आंखों के सामने ख़त्म हो जाने को देखे थे। दोस्तों, आप भी मैच के एंड में देखे होंगे रोहित शर्मा का आंख भर आया था। वो कितने ही दुख के साथ अपने मुंह नीचा करके पेवेलियन की ओर लौट गए थे। उनका उस हालत को देखकर करोड़ों फैंस के भी आंखों में आंसू आ गए थे, क्योंकि उनके साथ 140 करोड़ भारतवासियों का भी सपना टूट के बिखर चुका था। दोस्तों, रोहित शर्मा ने तो किसी तरह अपना आंखों के आंसू छुपा लिए, लेकिन मोहम्मद सिराज वो काम नहीं कर पाए और बीच मैदान में ही वो फूट फूट के रोने लगे और बुमराह ने एक बड़े भाई होने के नाते उनको सहारा दिया। और दोस्तों, उसी के साथ साथ विराट कोहली का भी तो सपना टूटा था ना। विराट कोहली ने भी अपना आंसू छुपाए थे, क्योंकि दोस्तों ये तो रिवेंज वाला मैच था ना, क्योंकि 2003 में भी ऑस्ट्रेलिया ने फाइनल में हमको हराया था। उसके बाद हाल ही में हुए टेस्ट क्रिकेट वर्ल्ड कप में भी उनसे हमें मुंह की खाने को मिली थी। तो अगर ये मैच हम लोग जीत जाते तो सब कुछ का बदला हम लोग ले लेते, लेकिन दोस्तों क्या ही करें, वो जीत का मंजर हमारे लिए सपना ही रह गया।
हालांकि दोस्तों, हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ड्रेसिंग रूम में जाके सभी प्लेयर्स का हौसला अफजाई किया, सभी का पीठ थपथपाया और सभी को शाबाशी भी दी। लेकिन ये वाकया वहीं पे ख़त्म नहीं हुआ था। उन्होंने भी कड़ी कोशिश की और फैंस की मांग सुनी और BCCI को इस बारे में बताया ताकि वर्ल्ड कप का मैच फिर से हो सके। और इसी के चलते BCCI, ICC और ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेट बोर्ड के बीच एक बोर्ड मीटिंग बुलाया गया, जिसका रिजल्ट जल्द ही निकलने वाला है और उसी में फैसला होगा कि वर्ल्ड कप का फाइनल मैच फिर से कहां और कब कितने बजे शुरू होने वाला है। तो दोस्तों, हमारे चैनल को ज़रूर फॉलो कीजिएगा, क्योंकि इसी चैनल पे हम लोग जल्द से जल्द अपडेट लाने वाले हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा।